हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल साइफाई स्टडी में। स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम लोग कक्षा 10 त्रिकोणमिति के परिचय का प्रश्नावली 8A का पार्ट 4 हल करने वाले हैं। और इस वीडियो में स्टूडेंट्स प्रश्नावली 8A पूरा कंप्लीट हो जाएगी। इस वीडियो में प्रश्न नंबर 34 से लेकर प्रश्न नंबर 39 तक के सभी प्रश्नों को हल करने वाले हैं। इस वीडियो से पहले पीछे के सभी टॉपिक्स कंप्लीट कर दिए गए हैं। अगर आप पीछे की कोई भी वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो आप देख सकते हैं। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर 34 है, एक समकोण त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर 1 तो सत्यापित कीजिए कि 2 साइन ए कॉस ए बराबर 1। तो आइए इसको हल करते हैं। यहाँ पे देखिए क्या दिया हुआ है। यहाँ पे समकोण त्रिभुज एबीसी में, यहाँ पे लिखते हैं समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज ए बी सी में क्या है, कोण बी समकोण है, कोण बी समकोण है, ठीक है, कोण बी समकोण है, ठीक है। अब देखिए और आपको क्या दिया हुआ है यहाँ पे, यहाँ पे टेन ए बराबर 1, यहाँ पे दिया हुआ है टेन ए बराबर 1, ठीक है, टेन ए बराबर 1। और टेन क्या होता है आपका, टेन होता है आपका लंब बटे आधार। टेन क्या होता है, लंब और बटे में आधार, लंब बटे में आधार। अब यहां पे यह जो चित्र दिया गया है तो इसमें आपका बीसी क्या है, बीसी लंब है, यानी बीसी बटे में आधार आपका क्या है, एबी, बीसी बटे में एबी। यहां पे देखिए एक इसके बटे में कुछ नहीं है तो एक छुपा रहता है, तो एक बटे में एक ही आया, ठीक है ना। तो यहाँ पे लंब हो गया और नीचे वाला आपका आधार हो गया। अब देखिए निकालना क्या है, हमें साइन ए कॉस ए मान का मान चाहिए, तो इसके लिए हमें कर्ण की जरूरत पड़ेगी, यानी पाइथागोरस प्रमेय से हम लोग एसी का मान ज्ञात करेंगे। तो यहां से लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से क्या होगा, देखिए एसी स्क्वायर बराबर यानी कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग, यानी बीसी स्क्वायर प्लस ए बी स्क्वायर, ठीक है। किसी को पहले किसी को बाद में लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है, चाहे पहले लंब को लिखें बाद में आधार को लिखें, चाहे आधार को लिखें फिर लंब को लिखें, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहां से देखिए इन दोनों का मान एक है, एक का स्क्वायर एक ही होगा, ठीक है। तो वन प्लस वन बराबर क्या हो जाएगा, 2। हमें एसी का मान चाहिए, तो ए सी बराबर स्क्वायर को जब हटाएंगे तो इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, यानी रूट टू। तो यह आपका कर्ण आ गया रूट टू। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए हमें मान किसका चाहिए, हमें साइन ए चाहिए और कॉस ए चाहिए। तो चलिए साइन ए निकालते हैं यहां से सबसे पहले, उसके बाद मान रखेंगे। साइन ए, साइन क्या होता है आपका, लंब बटे कर्ण, ठीक है ना। तो यहां पे लंब क्या है, बी सी, लंब आपका क्या है बी सी, और कर्ण क्या है आपका ए सी। तो बी सी बटे में ए सी, बी सी का मान आपका है एक और ए सी का मान है रूट टू। तो साइन ए आ गया वन अपान रूट टू। ठीक है, और किसका मान चाहिए, कॉस ए का। कॉस ए, कॉस होता है आपका आधार बटे कर्ण, तो यहां पे आधार है ए बी और कर्ण है ए सी, तो यह हो जाएगा ए बी बटे में ए सी। ठीक है, इसका भी मान रख देते हैं, तो ए बी का मान है एक और ए सी का मान आपका रूट टू। ठीक है, अब साइन और कॉस दोनों का मान आ गया, हमें ज्ञात क्या करना है, two sine A cos A ज्ञात करना है बराबर वन। तो अब यहां पे लिखते हैं, देखिए two sine A cos A बराबर वन। तो यहां से लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, यह आपका लेफ्ट हैंड साइड, तो यहां पे लिखेंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर two sine A cos A. ठीक है, यहां से मान रखते हैं टू मल्टीप्लाई, ठीक है, साइन ए का मान क्या है, एक बटे में रूट टू मल्टीप्लाई, बीच में कोई चिन्ह नहीं होता है तो गुणा का चिन्ह होता है, कॉस ए बराबर एक बटे में रूट टू। ठीक है, देखिए अब यहां से क्या हो जाएगा टू मल्टीप्लाई, यहां पे देखिए टू मल्टीप्लाई, अब एक बटे दो और एक बटे दो, एक बटे रूट टू और एक बटे रूट टू का गुणा होगा तो ऊपर तो एक ही रहेगा, एक का गुणा एक में होगा तो रूट टू और रूट टू का गुणा होगा तो रूट हट जाएगा, या आप कह सकते हैं कि रूट में फोर और फोर का जो वर्गमूल होता है वह टू होता है। यहाँ टू से टू क्या हो गया, कट हो गया, तो आया क्या आपका वन, यानी आपका देखिए यहाँ पे क्या है वन। ठीक है, यानी आपको यह, यह क्या आ गया राइट हैंड साइड। ठीक है, यानी यहाँ पे क्या सिद्ध हो गया कि लेफ्ट हैंड साइड और राइट हैंड साइड क्या है आपस में बराबर है, यही आपको सत्यापित करना था। तो यहाँ पे लिख देंगे लेफ्ट हैंड साइड बराबर राइट हैंड साइड। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इस प्रश्न को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर पैंतीस है और इस वीडियो का दूसरा प्रश्न, त्रिभुज एबीसी में जिसका कोण बी समकोण है, यदि टेन ए बराबर एक बटे में रूट थ्री तो निम्नलिखित के मान ज्ञात कीजिए। फर्स्ट है sine A plus cos C साइन ए यहाँ पे इंटू रहेगा, प्लस नहीं रहेगा, ठीक है ना। Sine A into cos C plus cos A into sine C. Second है आपका cos A cos C minus sine A sine C, ठीक है। तो आइए इस प्रश्न को हल करते हैं। तो अब देखिए मान ज्ञात करने के लिए हमें सबसे पहले ए सी का मान ज्ञात करना होगा। तो अब देखिए यहाँ पे क्या दिया हुआ है कि त्रिभुज ए बी सी में कोण बी समकोण है, ठीक है। तो आप लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में कोण बी, कोण बी समकोण है, कोण बी क्या है, समकोण है, ठीक है। अब यहां से देखिए और आपको क्या दिया हुआ है, टेन ए बराबर टेन ए, टेन ए बराबर है वन अपान रूट थ्री, ठीक है। और टेन आपका होता है लंब बटे आधार, ठीक है। तो इस फिगर में लंब क्या है, लंब आपका बीसी है और आधार आपका ए बी है, ठीक है, ए के लिए, ठीक है, लंब बीसी और आधार ए बी। तो अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे बीसी बटे बीसी बटे ए बी, ठीक है। तो यहाँ पे हमने चित्र में यहाँ पे हमने मान रख दिया है। अब हमें यह मान ज्ञात करने के लिए हमें यहाँ पे कर्ण एसी ज्ञात करना होगा। तो इसके लिए हम लोग पाइथागोरस प्रमेय का प्रयोग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे लिखेंगे त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो यहाँ पे लंब क्या है, यहाँ पे कर्ण क्या है, एसी है, तो एसी का स्क्वायर बराबर लंब यहाँ पे बीसी स्क्वायर और प्लस ए बी स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे एसी स्क्वायर बराबर बीसी, बीसी का मान क्या है वन, तो वन आप प्लस, ठीक है, ए बी का मान क्या है रूट थ्री, वन का स्क्वायर वन ही होगा, तो यहाँ पे स्क्वायर करें ना करें बात एक ही है। यहाँ पे रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो देखिए जब स्क्वायर होगा तो रूट हट जाएगा, यानी वन प्लस थ्री बराबर फोर, या तो ए सी स्क्वायर का मान हो गया। हमें ए सी का मान चाहिए तो इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, और यह टू का स्क्वायर है, इसका वर्गमूल रूट फोर का वर्गमूल क्या हो जाएगा, टू हो जाएगा। तो ए सी का मान आपका क्या आ गया, टू आ गया, ठीक है। अब देखिए हमें क्या मिलेगा इससे, इससे हमें मान निकालना है। तो यहाँ पे कोण ए के लिए अगर बात करेंगे तो हम साइन ए कॉस ए इन दोनों का मान हम निकाल सकते हैं, ठीक है। तो चलिए साइन ए निकालते हैं कोण ए के लिए। तो अब यहाँ पे लिखेंगे साइन ए, साइन ए बराबर साइन ए, साइन क्या होता है, लंब बटे कर्ण, लंब बटे कर्ण। अब यहाँ पे लंब क्या है, देखिए बीसी आपका लंब है, बीसी लंब है, लंब बटे अब कर्ण क्या है एसी, तो बीसी बटे एसी मान रख देते हैं। बीसी का मान है एक और एसी का मान है दो, तो साइन ए आ गया एक बटे दो। अब कॉस ए का मान, Cos A, cos A, cos होता है आपका आधार बटे कर्ण, तो आधार यहां पे है ए बी, आधार क्या है ए बी, ठीक है, और कर्ण क्या है आपका ए सी, ए बी बटे ए सी, तो ए बी का मान आपका है रूट थ्री और ए सी का मान आपका है टू, तो यह कॉस ए आ गया। अब देखिए आपको अब क्या निकालना है, कॉस सी और साइन सी, लेकिन इनका मान निकालने के लिए आपको एक चीज ध्यान में रखना पड़ेगा। अब आइए समझते हैं उसको। देखिए जब आपको या तो हम उसके लिए दूसरा फिगर बनाएं, यह पॉसिबिलिटी है, या कॉस सी निकालना है, यानी आपको इस कोण के लिए आपको साइन सी और कॉस सी निकालना है। तो देखिए जिस कोण के लिए निकालते हैं, अब इस कोण के लिए निकालना है ना, तो इसके लिए आपका आधार और लंब यह दोनों चेंज हो जाएंगे। किसी एक ही त्रिभुज के लिए जो कर्ण होता है वह सेम होता है, ठीक है, लेकिन एंगल चेंज होने पर आधार और लंब चेंज हो जाते हैं। तो अब यहां पे समझते हैं पहले आधार कौन सा है, लंब कौन सा है। देखिए कोण सी के लिए बात हो रहा है तो इसके सामने की भुजा कौन सी है, ए बी, तो वह उसके लिए लंब हो जाएगी। कर्ण आपका फिक्स सही है, अब बचा कौन, बचा आपका बी सी, तो यह आपका आधार हो जाएगा, ठीक है। या आप सिंपल यह समझ सकते हैं कि यह भुजा जो है, जो कोण है, जिस कोण के लिए हम मान ज्ञात कर रहे हैं, तो यह कोण समकोण से जिस लाइन द्वारा जुड़ा रहेगा, यानी बीसी यहां पे है, तो वह आपका आधार हो जाएगा, ठीक है, और सामने की जो भुजा होगी वह लंब होगी। ऐसे भी आप समझ सकते हैं, ठीक है। अब आइए यहां पे बात करते हैं कॉस सी की या साइन सी की, फिर कॉस सी की। चलिए साइन सी, तो साइन सी आपका क्या होगा, देखिए साइन होता है आपका लंब बटे कर्ण, ठीक है, तो लंब इसके लिए क्या हो जाएगा, ए बी हो जाएगा, कर्ण तो आपका फिक्स है, तो यह हो जाएगा ए बी बटे में ए सी, ए बी बटे में ए सी, ए बी का मान आपका है रूट थ्री बटे में टू, ठीक है। अब किसका निकालना है, कॉस सी का मान, कॉस सी, कॉस सी, तो कॉस सी क्या होगा, अब कॉस होता है आपका आधार बटे कर्ण, तो आधार इसके लिए सी के लिए बीसी है, बीसी, और कर्ण आपका एसी, तो बीसी बटे एसी, बीसी का मान आपका है एक और एसी का मान है रूट थ्री, ठीक है। सभी मान तो ज्ञात हो गए। अब सभी मान ज्ञात हो गए तो यहां से हम क्या करेंगे, अब यहां पे फर्स्ट के लिए यहां पे फर्स्ट नंबर डाल लेते हैं और जो मान ज्ञात करना है उसको लिख लेते हैं। यहां पे देखिए sine A cos C plus cos A sine C, sine C. अब मान रखते हैं, देखिए साइन ए, साइन ए का मान क्या आया है, एक बटे में दो, साइन ए का मान आया है एक बटे में दो, बीच में यहां पे कोई चिन्ह नहीं है, मतलब गुणा का चिन्ह होता है। कॉस सी, तो कॉस सी का मान आया है एक बटे में रूट थ्री, Plus cos A, cos A का मान आया रूट थ्री बटे में टू, रूट थ्री बटे में टू, ठीक है। यहाँ पे बीच में कोई चिन्ह नहीं, मतलब गुणा। साइन सी, साइन सी का मान आया है रूट थ्री बटे में टू, रूट थ्री बटे में टू, ठीक है। अब इसको हल करते हैं, तो देखिए हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे, यहाँ पे एक का गुणा एक में, तो यह हो जाएगा आपका एक बटे में टू रूट थ्री, एक बटे में two root three plus root three root three का गुणा होगा तो रूट हट जाएगा, यह हो जाएगा आपका थ्री बटे में टू, ठीक है, थ्री बटे में टू। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए इसको हल करते हैं, यहाँ पे एक मान आपका गलत हो गया है। देखिए बीसी बटे एसी, तो बीसी का मान तो एक था, एसी का मान आपका दो था यहाँ पे, ठीक है। तो यह आपका मान है आपका कॉस सी का एक बटे दो, यानी यहाँ पे हमें क्या रखना है कॉस सी के स्थान पे, यह मान आपका क्या हो जाएगा, रूट हट जाएगा एक बटे दो। अब यह गुणा होगा जब यहाँ पे, तो यह क्या आ जाएगा आपका, देखिए एक बटे चार हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे, यहाँ पे देखिए एक बटे चार यह हो गया, रूट थ्री रूट थ्री इन दोनों का गुणा हुआ तो थ्री बटे टू। अब यहाँ पे इसको हल करते हैं तो देखिए एलसीएम आपका क्या हो जाएगा, फोर हो जाएगा, एलसीएम क्या हो जाएगा फोर, ठीक है। अब यहाँ पे दो का दो में गुणा तो यह भी क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, ठीक है। एलसीएम फोर, या कह सकते हैं कि जब हर समान होते हैं तो अंश आपस में जुड़ जाते हैं, यानी एक और तीन चार, तो चार बटे चार बराबर एक। यह आपका आ गया sine A cos C plus cos A sine C का मान। अब सेकंड वाले के लिए हल करते हैं, देखिए सेकंड के लिए, तो सेकंड के लिए आपका क्या दिया हुआ है, देखिए cos A cos C, cos A cos C minus sine A sine C. अब इसके लिए मान ज्ञात करते हैं, तो देखिए कॉस ए का मान क्या है, रूट थ्री बटे में टू, रूट थ्री बटे में टू। कॉस सी का मान क्या है, देखिए कॉस सी आपका है एक बटे दो, तो यहाँ पे एक बटे दो माइनस साइन ए, तो साइन ए का मान क्या है एक बटे में दो, और साइन सी का मान आपका क्या है रूट थ्री बटे में टू, ठीक है, रूट थ्री बटे में टू। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप कि जो मान है वो एक समान है, देखिए रूट थ्री बटे में टू गुणे एक बटे दो, और यहाँ पे भी एक बटे दो गुणे रूट थ्री बाई टू। तो जब यह, यह माइनस में या प्लस में तो यह क्या हो जाएगा, कट जाएगा, और यह क्या आ जाएगा जीरो। तो यही आपका आंसर हो जाएगा। एक आंसर आपका यहाँ पे हुआ, दूसरा आंसर आपका यहाँ पे हुआ। उम्मीद करते हैं कि इन दोनों प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर छत्तीस है, यदि कोण ए और कोण बी न्यून कोण हो जहां कॉस ए बराबर कॉस बी, तो दिखाइए कि कोण ए बराबर कोण बी, यहाँ पे कोण ए बराबर कोण बी, यह आपको दिखाना है। तो देखिए यहाँ पे चित्र हमने बना लिया है। प्रश्न में क्या बोला हुआ है, यहाँ पे बोला हुआ है कि कोण ए कोण बी न्यून कोण है। तो देखिए जब कोण ए कोण बी न्यून कोण है तो न्यून कोण क्या होता है कि ऐसा कोण जो नब्बे अंश से छोटा हो उसे न्यून कोण कहते हैं। तो यहाँ पे कोण सी हमने मान लिया कि यह नब्बे डिग्री है, यानी समकोण है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि त्रिभुज ए बी सी में, त्रिभुज ए बी सी में कोण सी समकोण है, कोण सी समकोण है तथा, तथा अब कोण ए और कोण बी न्यून कोण है, यानी कोण ए, ठीक है, छोटा है किससे, 90 अंश से, और कौन छोटा है, कोण बी भी छोटा है, तो यहां पर लिख देंगे कोण बी यह भी छोटा है 90 अंश से, यह दिया हुआ है, ठीक है। अब क्या दिया हुआ है, जहां पे कॉस ए बराबर कॉस बी, यहां पे क्या दिया हुआ है देखिए, कॉस ए बराबर कॉस बी, ठीक है, कॉस ए बराबर कॉस बी। अब देखिए यहां पे, अब कॉस ए के लिए अगर हम कहें इस कोण के लिए आपका कॉस क्या होता है, आधार बटे कर्ण, तो इसके लिए आधार आपका हो जाएगा ए सी और कर्ण हो जाएगा ए बी, कर्ण तो फिक्स रहेगा ए बी, ठीक है। तो अब इसको लिखते हैं कॉस ए के लिए आधार बटे कर्ण, आधार ए सी और कर्ण ए बी, ठीक है, ए सी बटे ए बी, ठीक है। कोण बी के लिए देखते हैं, कॉस बी है यहाँ पे, तो कोण बी के लिए देखते हैं, तो यहाँ पे कोण बी के लिए अब आपका आधार क्या हो जाएगा, तो उसके लिए आधार बी सी हो जाएगा, ठीक है ना, इसके लिए आधार क्या हो जाएगा बी सी, और कर्ण आपका ए बी ही रहेगा, तो बी सी बटे ए बी। उम्मीद करते हैं कि इस बात को समझ गए होंगे। देखिए इस कोण के लिए जब कहेंगे तो यह सामने की भुजा लंब हो जाएगी और यह आपका आधार हो जाएगा, कर्ण आपका एक कई त्रिभुज के लिए जो कर्ण होता है वह सेम होता है, ठीक है। अब यहां से देखिए जब तिरछा गुणा करेंगे तो यहां से क्या हो जाएगा आपका, अगर हम ऐसे गुणा करें तो ए बी कहां चला जाएगा, ऊपर चला जाएगा, यानी ए बी से ए बी कट जाएगा। तो हमें मिला क्या यहां से देखिए, ए सी बराबर बी सी, यह मिला। हमें सिद्ध क्या करना है या दिखाना क्या है कि कोण ए कोण बी के बराबर है। तब यहां से समझिए, देखिए हमने यहां पे क्या दिखा दिया कि जो ए सी है और बी सी है यह दोनों आपस में बराबर हैं। तो देखिए बी सी, अब ए सी के सामने का कोण कौन सा है, यह ए सी भुजा और बी सी भुजा सामने बराबर है, तो जब दो भुजाएं बराबर होती हैं तो उसके सामने के कोण भी आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पे बीसी के सामने का कोण कौन सा है, कोण ए है, और एसी के सामने का कोण क्या है, कोण बी है। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि दो भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में क्या होते हैं, दो समान भुजाओं के सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं, लिखते हैं यहाँ पे दो, दो समान भुजाओं के, दो समान भुजाओं के, के सम्मुख कोण, सम्मुख कोण मतलब सामने के कोण, ठीक है, सम्मुख कोण समान होते हैं, समान होते हैं या बराबर होते हैं। ठीक है, तो अब यहां से हम यह कह सकते हैं कि कोण ए बराबर कोण बी, और यही आपको दिखाना था, कोण ए बराबर कोण बी, यहां पे देखिए आपको यही दिखाना था, तो यह आपका आंसर हो जाएगा, यही आपको सिद्ध करना था, तो यह सिद्ध हो गया। ठीक है, आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर सैंतीस है, त्रिभुज पी क्यू आर में जिसका कोण क्यू समकोण है, P R plus Q R बराबर 25 सेंटीमीटर और पी क्यू बराबर 5 सेंटीमीटर, तो साइन पी, कॉस पी और टेन पी के मान ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे पी क्यू का मान दिया हुआ है, यह मान आपको दिया हुआ है 5 सेंटीमीटर। ठीक है, अब हमें साइन पी, कॉस पी और टेन पी का मान चाहिए, तो इस मान को ज्ञात करने के लिए हमें आर क्यू और पी आर ज्ञात करना पड़ेगा। तो आइए इसको हल करते हैं और देखते हैं कैसे ज्ञात करेंगे। देखिए आपको पहले क्या दिया हुआ है कि त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू क्या है, समकोण है, तो इसको लिखते हैं। देखिए त्रिभुज पी क्यू आर में कोण क्यू, कोण क्यू समकोण है, कोण क्यू, कोण क्यू समकोण है। ठीक है, फिर क्या दिया हुआ है, P R plus Q R बराबर 25। क्या दिया हुआ है, पी आर और प्लस क्यू आर बराबर 25। ठीक है, इसको समीकरण एक बना लेते हैं। ठीक है, अब यहां से देखिए त्रिभुज पी क्यू आर में, पी क्यू आर में पाइथागोरस प्रमेय से, अब यहां पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से कर्ण का वर्ग बराबर लंब का वर्ग प्लस आधार का वर्ग। तो यहाँ पे कर्ण क्या है, पी आर है, ठीक है ना, तो यहाँ पे पी आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा आपका, पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर, पी क्यू का स्क्वायर प्लस क्यू आर का स्क्वायर। ठीक है, अब यहां से देखिए हमें मान केवल पी क्यू का पता है, तो चलिए क्यू आर को इधर पक्षांतर कर देते हैं, तो यह हो जाएगा आपका P R square minus Q R square बराबर पी क्यू का मान है पांच, तो पांच का स्क्वायर करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, अब आपने देखिए सर्वसमिका का आपने फार्मूला पढ़ा होगा, A square minus B square बराबर होता है A plus B A minus B. देखिए यहाँ पे हम फार्मूला लिख देते हैं, A square minus B square बराबर ए प्लस बी और दूसरे ब्रैकेट में ए माइनस बी। तो यहाँ पे भी आप देख रहे हैं A square minus B square, तो इसको A plus B A minus B लिख सकते हैं। अब यहाँ पे इसको इस रूप में लिखते हैं, तो देखिए ए प्लस बी, तो ए का मान यहाँ पे पी आर है और बी का मान क्यू आर है। ठीक है, तो देखिए P R plus Q R एक ब्रैकेट में, दूसरे ब्रैकेट में P R minus Q R बराबर पच्चीस।
ठीक है, अब यहाँ पे देखिए समीकरण एक में हमें मान ज्ञात है P R plus Q R का, तो इसके स्थान पे P R plus Q R के स्थान पे हम 25 रख सकते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पे 25 रख देते हैं। देखिए तो यहाँ से 25 और यहाँ पे क्या हो जाएगा, देखिए P R minus Q R बराबर 25। अब 25 को जब इधर भेजेंगे तो इधर गुणा में इधर जाएगा तो बटे में चला जाएगा, भाग में, तो यह कट जाएगा तो क्या आएगा, 25 से 25 में भाग देंगे तो एक आ जाएगा। यानी हमें यहां से मिला P R minus Q R, यहाँ पे देखिए P R minus Q R बराबर एक। ठीक है, अब यहाँ पे यह आपका हो गया। चलिए समीकरण दो बना लेते हैं। अब समीकरण एक और दो को जोड़ने पर, तो समीकरण एक और दो को जोड़ते हैं। चलिए समीकरण दो यह है और यहाँ पे समीकरण एक है, तो इसको भी यहाँ पे लिख लेते हैं P R plus Q R बराबर दो। आप लिख सकते हैं यहाँ पे समीकरण एक तथा दो को जोड़ने पर। चलिए यहाँ पे शॉर्ट में लिख देते हैं समीकरण एक और प्लस दो। ठीक है, एक दो को जोड़ते हैं, यहाँ पे पच्चीस है आपका। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे जोड़ेंगे तो यह प्लस में या माइनस में, तो यह तो कट जाएगा। यहाँ पे एक पी आर प्लस एक पी आर, यहाँ पे कुछ गुणांक में नहीं होता है तो वन होता है, तो यह दोनों ऐड हो जाएंगे तो टू पी आर बराबर पच्चीस और एक छब्बीस। ठीक है, यहां से पी आर का मान निकालेंगे तो यह टू, टू कहाँ चला जाएगा, बटे में चला जाएगा, यानी इसको कट करेंगे तो यह आ जाएगा आपका तेरह, यानी पी आर का मान आया तेरह, यानी यह मान हमें आ गया पी आर का मान तेरह आ गया। ठीक है, अब देखिए हमें क्यू आर का मान निकालना है, तो यही पी आर का मान हम चाहे समीकरण दो या समीकरण एक किसी में भी रख देंगे तो हमें क्यू आर का मान आ जाएगा। चलिए पी आर बराबर तेरह समीकरण एक में ही रखते हैं, समीकरण एक में रखने पर यहाँ पे लिख देते हैं समीकरण एक में रखने पर, समीकरण एक में रखते हैं तो देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा, तेरह प्लस क्यू आर बराबर पच्चीस। ठीक है ना, समीकरण एक आपका यही है। अब यहां से पक्षांतर कर देते हैं तो क्यू आर बराबर हो जाएगा पच्चीस माइनस तेरह, माइनस कर देंगे तो यह क्या आ जाएगा, बारह आ जाएगा। ठीक है ना, बारह, तो यह मान आपका आ गया बारह, यानी क्यू आर आपका बारह आ गया। अब आपको मान किसका ज्ञात करना है, साइन पी। तो चलिए अब एक एक मान को ज्ञात करते हैं, यहाँ पे एक एक मान को यहाँ पे ज्ञात करते हैं। सबसे पहले आपको किसका है, साइन पी, तो साइन पी। ठीक है, अब देखिए आपने साइन क्या होता है, साइन होता है लंब बटे कर्ण। ठीक है ना, लंब बटे कर्ण। तो यहाँ पे लंब क्या है, देखिए लंब आपका है क्यू आर, यहाँ पे लिखते हैं साइन पी बराबर क्यू आर बटे में कर्ण क्या है, पी आर।
ठीक है ना, कर्ण क्या है पी आर। तो क्यू आर का मान क्या है बारह और पी आर का मान क्या है तेरह, तो बारह बटे में तेरह, यह आपका हो गया साइन पी का मान, ठीक है ना, बारह बटे में तेरह। अब दूसरा मान आपको कौन सा निकालना है, कॉस पी, ठीक है, तो कॉस पी निकालते हैं। देखिए कॉस पी, कॉस होता है आपका आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे आधार क्या है, आधार आपका पी क्यू है और कर्ण आपका पी आर है, तो यहाँ पे पी क्यू बटे पी आर, पी क्यू बटे पी आर, ठीक है। पी क्यू का मान आपका क्या है पांच और पी आर का मान है तेरह, तो पांच बटे में तेरह, यह कॉस पी का मान हो गया पांच बटे में तेरह, ठीक है। अब कौन सा मान चाहिए, टेन पी, तो टेन पी बराबर टेन होता है आपका लंब बटे आधार, टेन क्या होता है लंब बटे आधार, यहाँ पे लंब क्या है, यहाँ पे लंब है आपका क्यू आर और आधार है आपका पी क्यू, मान रख देते हैं यहां से क्यू आर, क्यू आर का मान है बारह और पी क्यू का मान है, क्यू आर का मान है बारह और पी क्यू का मान है पांच, यानी टेन पी हो गया बारह बटे में पांच, ठीक है। यही आपका क्या हो गया आंसर हो गया, इन्हीं का मान ज्ञात करना था। तो आइए यहाँ पे सभी मानों को एक साथ लिख देते हैं। यहाँ पे देखिए साइन पी, साइन पी होता है बारह बटे में तेरह, बारह बटे में तेरह। कॉस पी होता है आपका, कॉस पी, कॉस पी होता है पांच बटे में तेरह और टेन पी होता है, टेन पी बारह बटे में पांच, बारह बटे में पांच। यही आपका क्या हो गया आंसर हो गया। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर अड़तीस है, यदि कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ तो फर्स्ट है one plus sine theta minus one minus sine theta बटे में वन प्लस कॉस थीटा और दूसरे ब्रैकेट में one minus cos theta. Second है कॉट स्क्वायर थीटा के मान ज्ञात कीजिए, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए इसको हल करते हैं। सबसे पहले आपको दिया क्या है, देखिए यहाँ पे दिया हुआ है कॉट थीटा बराबर सात बटे आठ, कॉट थीटा बराबर सात बटे में आठ। तो देखिए कॉट आपका टेन का उल्टा होता है, यानी कॉट होता है आपका आधार बटे लंब। टेन क्या होता है आधार बटे लंब, ठीक है, आधार बटा में लंब, ठीक है। तो यहां पे आधार क्या है आपका ए बी, चलिए ए बी और लंब क्या है आपका बी सी, ए बी बटे में बी सी, ठीक है। आधार, तो आधार का मान देखिए यहाँ पे क्या है सात, आधार के स्थान पे क्या है सात, तो ए बी सात हो गया। और लंब, लंब आपका बी सी है और लंब के स्थान पे क्या है आठ, तो यहाँ पे यह आठ, ठीक है। अब हमें साइन के मान के लिए, ठीक है ना, साइन के मान के लिए हम क्या करेंगे, पहले एसी का मान निकाल लेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, ठीक है। तो अब यहाँ पे लिखेंगे पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, पाइथागोरस प्रमेय से, देखिए पाइथागोरस प्रमेय से क्या हो जाएगा, ए सी स्क्वायर बराबर A B square plus B C square, A B square plus B C square, ठीक है। अब देखिए यहां से मान रखते हैं, मान आपका क्या है ए बी, ए बी का मान है सात, तो सात का स्क्वायर प्लस बी सी का मान आपका क्या है आठ, तो आठ का स्क्वायर, सात का स्क्वायर उनचास और आठ का स्क्वायर चौंसठ, ठीक है। अब हमें ए सी का मान चाहिए, तो पहले जोड़ लेते हैं, नौ और चार तेरह और छः और चार दस, दस और एक ग्यारह, ठीक है। हमें ए सी का मान क्या आया एक सौ तेरह, यह ए सी स्क्वायर की वैल्यू थी, ए सी के मान के लिए इस पे क्या लग जाएगा, रूट लग जाएगा, ठीक है। तो यह मान आपका आ गया रूट एक सौ तेरह, ठीक है, ए सी का मान। अब देखिए यहाँ पे फर्स्ट वाले को हल करते हैं। फर्स्ट आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पे वन प्लस साइन थीटा, यहाँ पे फर्स्ट नंबर डालते हैं वन प्लस साइन थीटा बटे में वन प्लस साइन थीटा और दूसरे ब्रैकेट में वन माइनस साइन थीटा, ठीक है, one minus sine theta, one minus sine theta बटे में one plus cos theta, one plus cos theta और दूसरे ब्रैकेट में वन माइनस कॉस थीटा, ठीक है। अब यहां से देखिए यहां पे one plus sine theta one minus sine theta इसका गुणा हो जाएगा, तो यह हो जाएगा आपका one minus sine square theta बटे में यहाँ पे one plus cos one minus cos, यानी कौन से फार्मूले से हो रहा है A plus B A minus B, और समीकरण के फार्मूले से A square minus B square, तो यहाँ पे वन का स्क्वायर करेंगे तो वन ही होगा, ठीक है, स्क्वायर करें ना करें बात कही है। यहाँ पे भी A plus B A minus B, तो A square minus B square, one का स्क्वायर वन ही होगा तो वन लिख देते हैं, और यहाँ पे cos square theta, cos square theta, ठीक है। अब यहां से मान रख देते हैं, तो देखिए मान रखेंगे तो क्या होगा, यहां पे देखिए मान रखते हैं तो वन माइनस साइन, साइन होता है आपका लंब बटे कर्ण, तो लंब आपका क्या है यहाँ पे, लंब है आठ और कर्ण है रूट में एक सौ तेरह, ठीक है। तो अब यहाँ पे मान रखते हैं आठ बटे में, आठ बटे में रूट में एक सौ तेरह, रूट में एक सौ तेरह और इसका स्क्वायर, ठीक है। यहाँ पे देखिए बटे में one minus cos square theta, तो वन माइनस कॉस, कॉस होता है आपका आधार बटे कर्ण, तो यहाँ पे आधार है सात और कर्ण है आपका एक सौ, रूट में एक सौ तेरह, तो सात बटे में रूट में एक सौ तेरह इसका स्क्वायर, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि इस बात को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब देखिए यहां से, यहां से जब सरल करेंगे इसको और हल करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, वन माइनस यह जो स्क्वायर होगा अंश और हर दोनों का होगा, तो आठ का स्क्वायर हो जाएगा चौसठ बटे में यहाँ पे रूट में एक सौ तेरह है, तो जब इसका स्क्वायर होगा तो रूट हट जाएगा, केवल क्या हो जाएगा एक सौ तेरह। यहाँ पे देखिए बटे में, यहाँ पे देखिए बटे में आपका वन माइनस यहाँ पे देखिए सात का स्क्वायर हो जाएगा तो यह हो जाएगा उनचास और बटे में रूट एक सौ तेरह का स्क्वायर होगा तो यह रूट हट जाएगा, केवल एक सौ तेरह हो जाएगा, ठीक है ना। अब यहां से हम क्या करेंगे, यहां से अब इसको हल करेंगे तो देखिए इसका इसमें हो जाता है गुणा, यानी इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखिए एक सौ तेरह माइनस चौसठ बटे में एक सौ तेरह, यहाँ पे इसके बटे में एक सौ तेरह माइनस उनचास, एक सौ तेरह माइनस उनचास बटे में एक सौ तेरह, ठीक है। एक सौ तेरह से यह एक सौ तेरह कट जाएगा। अब माइनस करते हैं, एक सौ तेरह में से चौसठ जाएगा तो क्या बचेगा, देखिए यहाँ पे देखिए यहाँ पे तेरह, तेरह में से चार गया नौ, ठीक है। अब यह क्या हो गया दस, दस में से छह गया चार, तो यह हो गया उनचास बटे में यहाँ पे देखिए यहाँ पे जब माइनस करेंगे तो देखिए जब यहाँ पे एक सौ तेरह में से चौंसठ माइनस किया उनचास आया, तो एक सौ तेरह में से उनचास माइनस करेंगे तो क्या आएगा चौंसठ आएगा, ठीक है। देख लीजिए तेरह, तेरह में से नौ गया चार और दस में से चार गया छह, तो उनचास बटे में चौंसठ, यह आपका किसका आंसर हो गया, पहले का आपका आंसर हो गया उनचास बटे में चौंसठ। सेकंड आपको पूछा हुआ है कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है। यहाँ पे इस मान को लिख देते हैं, देखिए फर्स्ट का आपका क्या आया उनचास बटे में उनचास बटे में चौंसठ, ठीक है। अब आपसे सेकंड मान पूछ रहा है, तो सेकंड पूछा हुआ है कॉट स्क्वायर थीटा, ठीक है ना, कॉट स्क्वायर थीटा। तो आइए सेकंड मान को ज्ञात करते हैं। अब यहां से देखिए कॉट स्क्वायर थीटा, तो यह तो आपका एक ही लाइन में आ जाएगा। यहां से आपसे पूछा हुआ है कॉट स्क्वायर थीटा, तो देखिए कॉट आपका होता है आधार बटे लंब, तो यहाँ पे चित्र में देखिए आधार आपका क्या है ए बी, ठीक है, ए बी का मान क्या है सात, ठीक है, ए बी का मान सात, और लंब क्या है, लंब आपका है बी सी, बी सी का मान है आठ, और यहाँ पे स्क्वायर है तो इसका स्क्वायर कर देंगे, तो सात का स्क्वायर उनचास और आठ का स्क्वायर चौंसठ, तो कॉट स्क्वायर थीटा का मान आया उनचास बटे में चौसठ, यानी दोनों आंसर आपके क्या है, सेम आए, ठीक है ना, दोनों आंसर आपके क्या है, सेम आए, उनचास बटे में चौसठ, ठीक है। उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। आइए अगले प्रश्न को और इस प्रश्नावली के अंतिम प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर उनतालीस है, बताइए कि निम्नलिखित कथन सत्य है या असत्य, कारण सहित अपने उत्तर की पुष्टि कीजिए। फर्स्ट है आपका टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है। यह आपको बताना है। प्रश्न में आपसे कह रहा है कि टेन ए का मान सदैव एक से कम होता है, यह आपसे पूछा हुआ है। तो देखिए यह जो कथन है वह तो असत्य है, लेकिन कैसे यह समझिए। देखिए टेन ए का मान जीरो भी होता है, टेन ए का मान आपका वन भी होता है, लेकिन यहां पे प्रश्न में बोला हुआ है कि सदैव एक से कम, यानी प्रत्येक स्थिति में एक से कम, तो यह तो संभव ही नहीं है। क्यों? यहाँ पे देखिए अगर हम टेन पैंतालीस की बात करें तो यहाँ पे टेन पैंतालीस क्या होता है आपका, टेन पैंतालीस क्या होता है, एक होता है। अब यहाँ पे यह मान क्या है, यहाँ पे बोला हुआ है पैंतालीस, यहाँ पे टेन ए का, टेन ए का मान सदैव एक से कम, तो यहाँ पे तो एक आ गया, ठीक है। यहाँ पे एक से छोटा भी होता है और एक भी होता है, लेकिन सदैव एक से कम होता है यह जरूरी नहीं है। एक से छोटा होता है, ठीक है, लेकिन हमेशा एक से कम हो यह जरूरी नहीं है। अब यहां पे पुष्टि करने के लिए कहा है तो यहां पे लिखेंगे, यहां पे देखिए टेन ए, टेन पैंतालीस एक, पैंतालीस अंश का मान एक। अब यहां से लिखेंगे टेन ए का मान, टेन ए का मान, टेन ए का मान सदैव, सदैव एक से कम नहीं हो सकता, सदैव एक से कम नहीं हो सकता। अतः, अतः यह कथन, अतः यह कथन असत्य है, अतः यह कथन असत्य है। ठीक है, आइए सेकंड को हल करते हैं। यह फर्स्ट आपका था, सेकंड देखिए यहां पे सेकंड आपसे प्रश्न कर रहा है कि कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए बराबर बारह बटे पांच, कोण ए के किसी मान के लिए सेक ए बारह बटे पांच। तो देखिए जो यहां पे एंगल होता है वह किसी भी, किसी भी चाहे कॉस हो चाहे सेक हो चाहे कोई भी हो, उसके लिए वह फिक्स नहीं होता है। यानी अगर हम कहें कि यहां पे ए का मान जो है वह फिक्स है बारह बटे पांच, तो वह फिक्स नहीं है, क्योंकि कोण हमेशा क्या होता है, बदलता रहता है। तो यहाँ पे यह जो अनुपात दिया गया है वह क्या होगा, कथन तो असत्य है। अब कैसे यह देखिए, यहाँ पे लिखेंगे कोण ए के लिए, कोण ए के लिए, कोण ए के लिए बारह अनुपात पांच, बारह अनुपात पांच, यहाँ पे यही अनुपात है ना आपका, देखिए बारह अनुपात पांच, ठीक है। यह आपका क्या है, यह सदैव बारह अनुपात पांच सदैव सदैव समान नहीं हो सकता, समान नहीं हो सकता। तो यहाँ पे अभी क्या है, यह कथन असत्य है, तो यहाँ पे लिखेंगे नहीं हो सकता, अतः, अतः यह कथन, यह कथन असत्य है, यह कथन असत्य है, ठीक है। तीसरा देखिए, तीसरा आपसे क्या पूछ रहा है, तीसरा पूछा हुआ है कॉस ए कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। देखिए कॉस ए कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है। तो देखिए कॉस ए जो होता है, अगर उसका संक्षिप्त रूप देखिए कॉस ए, कॉस ए किसका संक्षिप्त रूप है, तो कॉस ए जो है इस, यह कोसाइन का संक्षिप्त रूप होता है। किसका, कोसाइन का, कोसाइन का संक्षिप्त रूप होता है कॉस ए। प्रश्न में क्या कर रहा है, कॉस ए कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त संक्षिप्त रूप है। कोसेकेंट होता है आपका, देखिए कोसेकेंट, कोसेकेंट इसका संक्षिप्त रूप होता है कोसेक, ठीक है, कोसेक। अब यहां पे बोला हुआ है कि कॉस ए कोण ए के कोसेकेंट के लिए प्रयुक्त संक्षिप्त, प्रयुक्त एक संक्षिप्त रूप है, तो यह आपका क्या हो जाएगा, आपका असत्य हो जाएगा। तो यहां पे लिख देंगे अतः यह कथन असत्य है। क्या है, असत्य है, ठीक है, यह कथन क्या है, असत्य। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला आपका फोर्थ नंबर है थर्टी नाइन का फोर्थ, कॉट ए, कॉट और ए का गुणनफल होता है। तो देखिए यहां पे देखिए फोर्थ नंबर कॉट ए, यहां पे कॉट ए में जो ए है वह उसका क्या है, कोण है। यह आपका क्या है, कोण है, ना कि उसका गुणनफल है। यह एंगल को प्रदर्शित करता है, ठीक है ना। कॉट ए में जो ए है वह उसका गुणनफल नहीं, क्या प्रदर्शित करता है, उसके कोण को प्रदर्शित करता है। कॉट ए में यहां पे लिख सकते हैं कॉट ए में ए कोण को प्रदर्शित करता है, कोण को प्रदर्शित करता है, प्रदर्शित करता है। अतः यह कथन क्या हो जाएगा, असत्य है। अतः यह कोण को प्रदर्शित करता है। प्रश्न में बोला हुआ गुणनफल होता है, तो गुणनफल तो नहीं होता है, कोण को प्रदर्शित करता है। अतः क्या हो जाएगा, यह, अतः यह कथन, यह कथन असत्य है, अतः यह कथन असत्य है। ठीक है, आइए अगला देखते हैं फिफ्थ नंबर, और यह अंतिम है। किसी भी कोण थीटा के लिए साइन थीटा चार बटे तीन। तो यहां पे देखिए क्या प्रश्न में बोला हुआ है कि किसी भी कोण थीटा के लिए साइन थीटा चार बटे तीन होता है, यह कहने का मतलब है किसी भी कोण थीटा के लिए। तो पहले तो एक बात समझिए कि कभी भी कोण, ठीक है, साइन कॉस टेन कॉट किसी के लिए भी वह कोण का मान जो है वह सदैव एक नहीं हो सकता, मतलब जो वैल्यू है वह चार बटे तीन ही नहीं हो सकती। ठीक है, वह कोण का मान बदलता रहता है। लेकिन अब यहाँ पे देखिए यह कैसे गलत है। यहाँ पे देखिए पुष्टि के लिए देखिए, साइन आपका होता है लंब बटे कर्ण। साइन क्या होता है? लंब बटे कर्ण। और देखिए किसी भी समकोण त्रिभुज में यहाँ पे जैसे मान लीजिए यह ए बी सी, किसी भी समकोण त्रिभुज में यहाँ पे देखिए लंब क्या है चार और कर्ण क्या है तीन। तो यहाँ पे कह रहा है कि यह कर्ण ए सी है तो यह तीन और आपका लंब आपका चार है। तो किसी भी समकोण त्रिभुज में जो कर्ण होता है वह सबसे बड़ी भुजा होती है। और यहाँ पे देखिए कर्ण को तीन दिखाया हुआ है तो यह कथन क्या हो जाएगा? असत्य हो जाएगा। तो यहाँ पे लिखेंगे अतः, अतः यह कथन असत्य है, अतः यह कथन असत्य है, यह कथन असत्य है, यह कथन असत्य है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि सभी प्रश्नों को आप अच्छी तरह समझ गए होंगे और इसी के साथ यह पूरी प्रश्नावली आपकी समाप्त हो गई। ठीक है, और आप अगर कोई भी पार्ट नहीं देखे हुए तो सभी पार्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। साथ ही साथ इस चैनल पे त्रिभुज, वृत्त, द्विघात समीकरण, समांतर श्रेणी, पीछे के सभी टॉपिक्स कंप्लीट हो गए हैं। अगर आप किसी भी टॉपिक का वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से पीछे की किसी भी वीडियो को आप देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, वीडियो को देखने के बाद एटलीस्ट अपने किसी एक फ्रेंड तक वीडियो को जरूर शेयर करें और कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।